Hello friends, welcome to my YouTube channel Study Board Plus with Prashant. Friends, learning in proximity sensors की सीरीज में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं DC 3 wire sensor selection. हम इस वीडियो में जानेंगे किस तरह से हम सेंसर को सेलेक्ट करते हैं। सिलेक्शन का मेरा जो मोटिव है फ्रेंड, आपको ये बताना है, जैसे कि मैं आपको एक सेंसर दिखाऊंगा, ये autonics कंपनी का सेंसर है फ्रेंड, ये आप देख पा रहे हैं। और इस सेंसर के ऊपर ऐसा कहीं नहीं लिखा होता ये एनओ टाइप है या एनसी टाइप है या फिर एनपीएन है या फिर पीएनपी। आपको खुद केवल एक स्टिकर पे उसका नाम लिखा हुआ है उससे पता करना होता है। अब इसी सेंसर का मैंने यहाँ पे नाम लिख लिया है friend, P R W L eighteen five D N V, इस तरह से इस पर लिखा होगा। अब इसी को देख के आपको पता करना है ये किस टाइप का सेंसर है, आप कैसे सेलेक्ट करेंगे। तो इसी के ऊपर हम आज बात करने वाले हैं। इससे पहले मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड, जो मैंने प्रीवियस दो वीडियो अपलोड की थी, जिसे पहले मैंने आपको बताया था what are proximity sensors and types, working देखी थी। उसके बाद हमने टाइप देखे थे inductive, capacitive, photo electric, magnetic. इसको मैंने डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दिया है, आप चेक कर सकते हो। उसके बाद हमने अगली वीडियो में समझा था Inductive Proximity Sensor, जो टाइप्स में था पहले वाला इंडक्टिव, इसको हमने सब कैरेक्टराइज किया था उसकी कंडीशंस के बेसिस पे, जैसे AC, DC, two wire DC, three wire DC या फिर टू वायर एसी। आज हमने लिया हुआ है DC 3 Wire. इसकी name Plate को हम कैसे पढ़ते हैं या फिर हम कैसे सेलेक्ट करते हैं, उसी के ऊपर आज की वीडियो होने वाली है फ्रेंड। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आपने देख सकते हो फ्रेंड, ये कोई DC 3 Wire sensor है, उसके ऊपर इस तरह से उसका स्टिकर लगा होगा। तो सबसे पहले हम स्टार्ट से देखते हैं। जो ये आप देखते रहे पी लिखा हुआ है, इस पी का मतलब क्या होता है फ्रेंड, ये इंडिकेट करता है आपका टाइप, किस टाइप का सेंसर है। तो ये है हमारा inductive proximity sensor, inductive prox sensor, P R O X sensor. मतलब अगर कभी भी ये जो सेंसर है ना फ्रेंड, मैं एक बार फिर से बता रहा हूं, autonics कंपनी का है। autonics कंपनी के सेंसर को ही मैं Interpret कर रहा हूं। मैं इसकी कंपनी भी यहां पे लिख देता हूं, AUTONICS। बहुत ज़्यादा यूजेबल सेंसर्स हैं और इफेक्टिव सेंसर हैं, चीप रहते हैं autonics कंपनी के। तो जो उसमें अगर ऐसा कभी सेंसर आप देखोगे उसमें पी लिखा हुआ है स्टार्ट में, तो वो उसको इंडिकेट कर रहा है Inductive Proximity Sensor है। उसके बाद हम अगला वर्ड पे आते हैं। आप जो आर देख पा रहे हैं फ्रेंड, are ये आपका इंडिकेट करता है शेप क्या है सेंसर का। तो जैसे ही अगर यहाँ पे आर लिखा होगा तो वो जो शेप होता है फ्रेंड वो सिलेंड्रिकल टाइप होता है। कौन सा शेप होता है? Cylindrical type. जैसे कि आप ये देख रहे हैं, ये सभी सेंसर सिलेंड्रिकल टाइप में है, ये भी सेंसर सिलेंड्रिकल टाइप में है। तो ये आपका दिखा रहा है शेप सिलेंड्रिकल टाइप।
इसका शेप क्या है, सिलेंड्रिकल। ठीक है फ्रेंड, अगला हम देखते हैं जो लिखा हुआ है that is W. तो ये डब्ल्यू क्या इंडिकेट करता है फ्रेंड? अब डब्ल्यू इंडिकेट करेगा, दो तरह से लिखा हो सकता है, या तो कोई मार्क नहीं होगा फ्रेंड, कुछ नहीं लिखा होगा, खाली होगा यहाँ पे, या फिर डब्ल्यू लिखा होगा। अगर डब्ल्यू लिखा होता है फ्रेंड, ये होता है DC three wire, DC three wire sensor sensor. अब इसमें एक और कंडीशन है आगे, कंडीशन ये है जो इसकी केबल होगी सेंसर की वो कनेक्टर टाइप होगी, C O double N E C T और कनेक्टर टाइप। मतलब आपको दिखा देता हूं एक इमेज से, ये देखिए फ्रेंड, इस तरह का सेंसर होगा। ये देखने में वही सिलेंड्रिकल टाइप है, इंडक्टिव प्रॉक्सिमिटी है, लेकिन इसके पीछे केबल नहीं है। ये चूड़ी देख पा रहे हो फ्रेंड, ये चूड़ी आप इस पर हम कनेक्टर को टाइट करेंगे, और कनेक्टर किस तरह का होता है इसका, ये रहा कनेक्टर, ये उसके वायर है और ये जो इसकी थ्रेड है वो इसके ऊपर टाइट हो जाएगा। ठीक है ना, ये डब्ल्यू का जो मतलब होता है। अगर उस पर कोई मार्क नहीं है, नो मार्क, मतलब वो कैसा होगा, DC three wire cable type. Cable type से मतलब जैसे कि मैंने प्रीवियस आपको सेंसर दिखाए थे, ये वाला, इसमें सीधे ही केबल दी हुई है, कोई कनेक्टर नहीं है। तो ये अपने ऊपर डिपेंड करेगा हमें किस तरह का परचेज करना है। अभी तक हमने क्या देखा, पी का मतलब हो गया प्रॉक्सिमिटी Inductive Sensor, आर उसका शेप हो गया सिलेंड्रिकल टाइप। अगर सेंसर में डब्ल्यू लिखा हुआ है तो वो कनेक्टर के साथ आएगा, उसकी कनेक्टर भी आपको लेना पड़ेगा, और अगर खाली है तो वो सीधे केबल लगा होगा सेंसर में। उसका हम देखते हैं एल। एल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा बॉडी साइज, उसमें भी तीन होते हैं। अगर आपका एल लिखा हुआ है तो ब्लू कलर, ये हाँ, अगर आपका एल लिखा हुआ है तो लार्ज बॉडी बॉडी, अगर आपका एस लिखा हुआ है शॉर्ट बॉडी बॉडी, और अगर आपका कोई मार्क नहीं है तो स्टैंडर्ड साइज का होगा, स्टैंडर्ड साइज। मतलब क्या होता है फ्रेंड, जैसे कि आप सेंसर देख रहे हो, ये छोटा शॉर्ट बॉडी वाला है, कुछ कुछ सेंसर जैसे ये देख रहे हो आप, ये लार्ज बॉडी वाला है। इस तरह से डिपेंड करते हैं, वो आपके भी एरिया के ऊपर डिपेंड करते हैं कि आपको कहाँ पे सेंसर लगाना है। समझ गए फ्रेंड्स, जो हमारा एल है वो क्या दिखा रहा है, हमारा बॉडी का साइज। उसके बाद हम देखते हैं 18 लिखा हुआ है, पी आर डब्ल्यू एल तो हमने कर लिया, आगे लिखा हुआ है 18, ये आपका रिप्रेजेंट कर रहा है इसका डायमेंशन। ये जो डायमेंशन है मतलब 18 एम एम का सेंसर होगा, ये एम एम में होता है डायमेंशन सेंसर का। 18 मतलब जो उसका ये है फ्रेंड, ये हिस्सा, मैं इसके ये वाला हिस्सा, ये इसका 18 एम एम का होता है। कुछ सेंसर ऐसे भी हो सकते हैं 30 एम एम के, थर्टी एम एम, तो यहाँ पे क्या लिखा होगा उसमें थर्टी। ठीक है फ्रेंड, ये क्या इंडिकेट करता है उसका डायमेंशन एरिया। आगे हम बात करते हैं, फिर लिखा हुआ है इसमें फाइव, डैश के बाद फाइव लिखा होगा सेंसर पे। ये आपका दिखाएगा सेंसिंग डिस्टेंस, एक नंबर है, मतलब सेंसिंग डिस्टेंस कितनी दूर तक ये सेंस करेगा। अगर फाइव लिखा हुआ है तो ये फाइव एम एम तक सेंस करेगा, फाइव एम एम। किसी किसी सेंसर पे एट लिखा होता है तो एट एम एम तक सेंस करेगा, किसी पे टेन लिखा होगा तो टेन एम एम तक सेंस करेगा। यहाँ पे अगर टेन है तो टेन एम एम तक सेंस करेगा। चलिए अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आने वाली है, ज़्यादातर यहीं कंफ्यूज होते हैं अपन डी एन में, इसको थोड़ा अच्छे से देखना। इसमें फ्रेंड अगर एन आ गया लास्ट में, डी के साथ अगर एन आ गया तो ये N P N type sensor होगा, एन पी एन। इसमें भी डी एन आ रहा है तो ये भी एन पी एन होगा। इसमें डी के साथ पी आ रहा है तो सीधे ये पी एन पी सेंसर होगा। इसमें भी डी के साथ पी आ रहा है तो ये भी पी एन पी सेंसर होगा। इतनी कहानी तो कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन साथ में इसमें टू भी लिखा हुआ है दो के साथ, तो वो क्या शो कर रहा है? अगर केवल डी एन लिखा हुआ है फ्रेंड तो N P N N O type sensor होगा, नॉर्मली ओपन टाइप। अगर टू आ गया तो आपको समझ जाना है ये N P N N C type sensor होगा। डी पी है तो ये P N P N O type, और अगर टू इसके साथ जुड़ गया तो ये P N P N C type sensor हो जाएगा। इस तरह से हम पता करते हैं फ्रेंड। तो जैसे ही आपने कोई सेंसर लिया, मान लीजिए यही सेंसर था हमारा, फिर से ये वाला, इस सेंसर के ऊपर जो ये स्टिकर लगा हुआ है उसमें यहाँ पे डी पी टू होता, डी पी टू, तो मतलब ये कौन सा सेंसर हो जाता आपका, पी एन पी सेंसर हो जाता, और टू मतलब हो जाता आपका नॉर्मली क्लोज्ड एन सी टाइप। चलिए फ्रेंड यहाँ तक कंप्लीट हो चुका है हमारा। उसका लास्ट बचा हुआ है हमारा वी, ये केबल टाइप आपका इंडिकेट करेगा किस तरह की केबल आपको चाहिए। तो इसका भी मैं आपको बता देता हूँ, अगर कोई मार्क नहीं है तो स्टैंडर्ड केबल होगी, D A R D standard cable. और अगर इस पर वी लिखा हुआ है तो ये ऑयल रेजिस्टेंट केबल होगी, oil resistant T A N T cable, मतलब ये ऑयल से इतनी जल्दी केबल डैमेज नहीं होगी। और अगर एस होगी तो ऑप्शन है, मतलब आपके ऊपर ऑप्शन है आप किस तरह की केबल लेना चाहते हो, अपने डिमांड आप रखेंगे कंपनी के ऊपर और वो उस तरह की केबल आपको प्रोवाइड करेंगे। इस तरह से फ्रेंड हम ये name plate detail को DC 3 Wire sensor की पता करते हैं या फिर सेलेक्ट करते हैं। ये जो मैंने कंपनी ली है autonics कंपनी का सेंसर लिया हुआ है। कुछ सेंसर्स और लेंगे फ्रेंड हम, पर्पल सेंस फ्यूज कंपनी के लेंगे, ओमरॉन के भी लेंगे, उनका भी बताऊंगा किस तरह से पढ़ते हैं, लेकिन बेसिक क्राइटेरिया यही होता है। एक बार शॉर्ट में देख लीजिए आप, जैसे पी लिखा हुआ है तो इंडक्टिव टाइप, autonics कंपनी का अगर यहाँ पे सी लिखा होता वो कैपेसिटिव वाली सीरीज होती है जो मैंने यहाँ पे बताए थे आपको, कैपेसिटिव वाले, इस पर हम बाद में आएंगे। फिर आर लिखा हुआ है, ये इसका शेप इंडिकेट कर रहा है, सिलेंड्रिकल टाइप है। डब्ल्यू कनेक्टर किस तरह का है, केबल के साथ कनेक्टर है या फिर केवल केबल है सेंसर के साथ। एल आपका बॉडी साइज इंडिकेट करेगा, शॉर्ट बॉडी या फिर लार्ज। ये डायमेंशन कितने एम एम का सेंसर है यही पता लगाना बहुत जरूरी है।
ये सेंसिंग डिस्टेंस कहाँ तक सेंस करेगा, फिर ये किस टाइप का है, N P N N O है या फिर N P N N C है, लास्ट में आपका केबल किस टाइप की है। तो आशा करता हूँ फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और हाँ, अभी हम इसको यहीं स्टॉप नहीं करेंगे। DC 2 wire sensors किस तरह से Interpret करते हैं या फिर AC 2 wire sensor किस तरह से Interpret करते हैं autonics कंपनी के, वो भी मैं अगली वीडियो में आपके सामने लेके आऊँगा। तो इसके बाद भी अगर आपका कोई डाउट बचता है वीडियो से तो कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड वीडियो को शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.